हेलो फ्रेंड्स, मेरी kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ til और Gur के ladoo. इसे हम makar sankranti में बनाते हैं और इसे बनाना बहुत ही आसान है। तो आज की रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें। मुझे उम्मीद है आज की रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगी। अगर ट्राई करने के बाद आज की रेसिपी आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करें। तो चलिए makar sankranti special til के ladoo बनाना शुरू करते हैं। तो हम लिए हैं यहाँ पे अढ़ाई सौ ग्राम Gur और अढ़ाई सौ ग्राम til, दोनों की मात्रा हम बराबर रखे हैं। और थोड़ा सा रोस्ट किया हुआ Mungfali ये ऑप्शनल है, लेकिन अगर आप डालते हैं तो जो लड्डू है उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। एक बड़ा चम्मच हम घी रखे हैं, घी की जगह आप तेल का भी तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो एक चूल्हे पर रखे हैं पैन, हल्का पैन को गर्म होने दें, उसमें til डाल के हम मीडियम फ्लेम पे तीन से चार मिनट til को रोस्ट करेंगे। तीन चार मिनट के बाद हम फ्लेम को लो कर देंगे। तीन चार मिनट लो फ्लेम पे भी इसको हम भूनेंगे। हल्का जब कलर चेंज हो जाए तब चूल्हा को हम यहाँ पे ऑफ नहीं करेंगे। एक प्लेट में til निकाल के वापस उसी पैन में हम Gur डाल के इसको Gur को पकाएंगे। तो एक प्लेट में हम til को निकाल लिए हैं और वापस उसी पैन में एक बड़ा चम्मच घी डाल के, इसके जगह आप तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। Gur डाल के हम लो फ्लेम पे Gur को मेल्ट होने देंगे। तो इसमें हम डालेंगे दो से तीन चम्मच पानी। ज़्यादा पानी यहाँ पे हम इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो Gur को इसी तरह से क्रश करते हुए अभी लो फ्लेम पे हम Gur को अच्छे से मेल्ट होने देंगे। तो झाग बनना स्टार्ट हो गया है। अब एक बाउल में थोड़ा सा हम Gur डाल के देखेंगे, अगर तो यहाँ पे अच्छे से अभी Gur सेट नहीं हो रहा है तो फिर से हम Gur को पकाएंगे। अगर ज़्यादा यहाँ पे हम Gur को पकाते हैं तो लड्डू हार्ड बनेंगे, अगर कम पकाते हैं Gur को तो लड्डू सॉफ्ट बनेंगे। तो फिर से हम एक बूंद डाल के देखेंगे तो अभी भी उतना अच्छा से सेट Gur नहीं हो रहा है, तो हम थोड़ा सा और पकाएंगे, ज़्यादा नहीं, पंद्रह से बीस सेकेंड और हम चूल्हे पे रखेंगे। यहाँ पे चूल्हा को ऑफ कर देंगे और चूल्हा पर से पैन उतार के उसमें हम रोस्ट किया हुआ til, Mungfali डाल के अच्छे से हम इसको मिलाएंगे सबको। एक कटोरी में आप थोड़ा सा पानी ले लें, हाथ पर इसको अच्छे से ग्रीस करके आप लड्डू बांधें, इसलिए कि Gur बहुत ज़्यादा गर्म रहता है। अगर घर में दो तीन मेंबर हैं तो उनकी सहायता से आप लड्डू बना सकते हैं, इसलिए कि अगर ठंडा हो जाएगा ये जो मिक्सचर है तो लड्डू अच्छे से नहीं बंधेंगे, तो गर्म में ही हमको बनाना है। तो इसीलिए पानी से हर लड्डू के बाद हल्का ग्रीस कर लें। इसी तरह से लड्डू आप बना लें।
जैसे जैसे ही ठंडा होगा वैसे लड्डू बनने में थोड़ी प्रॉब्लम आएगी। तो आप देख सकते हैं लास्ट में जो बचा हुआ है थोड़ा हार्ड हो गया है। तो इसको आप फिर से चूल्हे पे रख के हल्का गर्म करके आप बना सकते हैं लड्डू। तो सारे लड्डू बन के तैयार है। आप देख सकते हैं कितना अच्छा लड्डू बन के तैयार हुआ है। तो मेरी ये तिल और गुड़ के बहुत ही टेस्टी लड्डू रेडी हो चुके हैं। आप इस मकर संक्रांति में इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। अगर ट्राई करने के बाद आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो के नीचे लाइक के बटन पर क्लिक करें। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करें।